हेलो फ्रेंट्स केसे हैं आप लोग कुछ दिन पहले एक फ्री वीडियो एडिटिंग एप के बारे में मैंने बताया था पर उसमें कुछ टेक्स्ट इफेक्ट्स ट्रांजिशन्स और कुछ फीचर्स अनलॉक्ट नहीं थे उनके लिए पे करना पड़ेगा पर इस एप में आ फ्रेंट्स इसमें बहुत सारे एनिमेटर टेक्स्ट इफेक्ट्स और टांजिशन्स दी गई है जिन्हें आप अपने वीडियो में एड कर पाऊगे साथ में फ्री यूट्यूब इंट्रोज भी आप फ्री में क्रियेट कर पाऊगे तो फ्रेंट्स इस एप का नाम है बेटा एप के फीचर्स के बारे में बात करने से पहले मैं आपको कुछ बता देता हूँ वाटर मार को रिमूब करने के लिए आपको सबसे पहले सेटिंग्स पर जाके इसे टॉन आप करना होगा तो वीडियो को export करने से पेले यहाँ पे आके इसे turn up कर लेना फिर मत बोलना की बताया नहीं तो friends यहाँ पर सबसे पहले आपको plus icon पे click करके आपका media file यहाँ पर insert करना होगा तो कुछ step का interface देखने को मिल जाता है इस editor का एक के बाद एक feature के बारे में बात करते हैं सबसे पहले है edit का option यहाँ पर अगर आप जाते हो तो यहाँ पर वीडियो को split कर पाऊगे आप speed adjust कर पाऊगे अगर आपको वीडियो को fast forward करना है या फिर slow mo यहाँ पर आप इसे easily कर पाऊगे देन यहाँ पर आप volume edit कर सकते हो देन है rotate यहाँ पर आप वीडियो को rotate कर पाऊगे अगर आपको timeline पर और भी media files add करना है तो यहाँ पर आप plus icon पर क्लिक करके कर सकते हो then friends यहाँ पर add music का option देखने को मिल जाता है यहाँ पर अगर आप क्लिक करते हो तो यहाँ पर आपको बहुत सारे music files देखने को मिल जाएंगे जिन्हें आप अपने वीडियोज में यूज कर सकते हो और सबसे अच्छी बात यह है कि यहाँ पर बहुत सारे sound effects भी देखने को मिल जाते हैं जो कि एक interesting वीडियो एडिट करने में help करता है और साथ में चाहें तो आप अपना खुद का ओडियो फाइल भी यहाँ पर एट कर पाऊगे transitions की बात करें तो भाए यहाँ बहुत ही कुमाल के transition effects देखने को मिल जाते हैं खास करके dynamic section के अंदर बहुत ही cool transition effects दी गई है बहुत ही सही है यार किसी भी paid editor के अंदर भी इतने सारे effects नहीं मिलते अब आते हैं text पे आपको caption title levels कुछ भी add करना है आपके वीडियोज में यहाँ बहुत सारे animated and static templates मिल जाते हैं अगर आपको video editing पसंद हैना तो आपको प्यार हो जाएगा इस app से then filters की बात करें तो यहाँ पर आपको कुछ filters भी देखने को मिल जाते हैं जिन्हें आप चाहें तो अपने वीडियोज में apply कर सकते हो पर एक कमी है इस app की इसके अंदर आपको color correction करने का option नहीं मिलता क्या आपको अपने वीडियोज को cinematic way में edit करना पसंद है आप अलग-अलग effects add करते हो अपने वीडियोज में देन यहाँ पर काफी कमाल की cool effects मिल जाते हैं जिन्हें आप अपने वीडियोज में add करके अपने वीडियो को और भी interesting बना सकते हो basic retro motion, particles, hearts, rain और storm जैसे natural effects और split effects सब कुछ यहाँ पर देखने को मिल जाता है सच में बहुत ही कमाल के effects देखने को मिल जाते हैं जैसे कि advanced editors में होता है then scale के अंदर जाते हो तो यहाँ पर आप वीडियो को crop कर पाऊगे order के अंदर आप सभी media files की order change कर सकते हो friends आप वीडियो को max 1080p पे export कर पाऊगे फोर्खे का option यहाँ पर नहीं मिलता एक और कमाल का feature है isma template यहाँ आपको short videos और YouTube intros के लिए templates मिल जाते हैं बस आपको template select करना है और उसमें आपका picture या फिर video add करना है आपको खुछ से कुछ भी करना नहीं होगा picture और video add करने के बाद अगर आप text को edit करना चाहते हो तो अपना text enter करो और आपका video हो जाएगा ready तो अगर आपको कुछ इस type के short videos create करके share करना पसंद है तो वो भी आप कर पाओगे इस app के अंदर तो friends ये था बेटा एक completely free video editing app जिसके अंदर आपको बहुत सारे कमाल के features देखने को मिल जाते हैं I hope कि आपको ये app पसंदाया होगा आपको कैसा लोगा नीचे comment करके जरूर बताना और friends वीडियो चलोगा तो वीडियो को लाइक करो शेर करो और एसे और इंट्रेस्टिंग वीडियोज देखने के लिए चनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकोन को प्रेस करना बिलकुल भी मद बुलना Thank you for watching this video and keep smiling this is चनसुमान signing out